Hi guys, welcome back to another video of koshin 4u. I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए लेटेस्ट एंड एक्साइटिंग अपडेट्स लेके आ चुका हूं pi network की तरफ से। सबसे पहले हाईलाइट्स को कवर करते हैं। Pi network partnership proposal, Pi network को पार्टनरशिप के रिगार्डिंग प्रपोजल आया है, किसके थ्रू आया है प्रॉपर तरीके से आपको पता लगने वाला है। नया महीना स्टार्ट हो चुका है अक्टूबर का, आज है दो तारीख और न्यू बेस माइनिंग रेट भी स्टार्ट हो चुका है। पिछले महीने से कितना ये इंक्रीज हुआ है, कितना डिक्रीज हुआ है, प्रॉपर आपको पता लगेगा। वेब थ्री पॉइंट जीरो के बारे में पता चलेगा, migration and future and growth के बारे में कि pi network ऐसी कौन सी चीज़ों को फॉलो कर रहा है जिस वजह से pi network एक फ्यूचरिस्टिक क्रिप्टो करेंसी बन सकता है। केवाईसी को लेके आप सभी के बहुत सारे डाउट्स हैं, नाइन्थ स्टेप को लेके वो आप सभी को क्लियर होता हुआ देखने को मिलेगा। उसके साथ अभी इंटरनेशनल लेवल पे क्या चल रहा है वो भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक देखोगे तभी आपको सारी चीज़ें अच्छे तरीके से समझ में आएगी। और एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर जरूर प्रेस कर लें एंड डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप जाके उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ एंड हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे बात की जा रही है पार्टनरशिप प्रपोजल को लेके और यहाँ पे वोटिंग अनाउंसमेंट किया गया है। पार्टनरशिप दो जनों के बीच में होने वाली है, Pi In and Coral app. Pi In basically Pi network का ही एक क्रिप्टो करेंसी है जो कि मीम कॉइन में काउंट होता है, और कोरल ऐप बेसिकली क्या है वो आपको मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। और ये दोनों मिलके एक बहुत अच्छा इकोसिस्टम यहाँ पे बनाने वाले हैं। We are thrilled to announce that Pi In has the opportunity to form a strategic ecosystem partnership with Coral App, a leading global Web3 smartphone brand। ठीक है, ग्लोबल लेवल पे इसके स्मार्टफोन्स बिकते हैं। ठीक है, कोरल की यहाँ पे बात की जा रही है और वेब थ्री स्मार्टफोन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। मैं ऑफिशियल इनका अकाउंट ओपन करके दिखा दूँ तो आपको इस टाइप का देखने को मिलता है, कोरल ऐप करके एटी थाउजेंड इनके फैन फॉलोइंग है। ठीक है, और ये यूएसए का है बेसिकली। और यहाँ पे आपको स्मार्टफोन्स देखने को मिल जाते हैं, वो भी वेब थ्री के रिगार्डिंग। अभी जो आप एप्लीकेशंस यूज़ करते हो ये सारी वेब टू के अंदर काउंट की जाती है। वेब थ्री एडवांस है और क्रिप्टो करेंसीज की जो भी मैक्सिमम ट्रांजेक्शन अभी के टाइम में हो रही हैं वो वेब थ्री को लेके हो रही है और धीरे धीरे करके जो वेब थ्री है उसको और अच्छे तरीके से बिल्ड किया जा रहा है, क्योंकि आने वाला जो प्रॉपर फ्यूचर है वो वेब थ्री के रिगार्डिंग ही है। लिखा गया है Coral app, my core app incubate by Binance Labs, ठीक है, बाइनेंस लैब्स के थ्रू है ये। और यहाँ पे लिखा गया है is the first web three smartphone project to come out of the program. ठीक है, ये पहला वेब थ्री स्मार्टफोन प्रोजेक्ट है जो यहाँ पे आया है, boasting a top tier hardware and software team from North Korea. North Korea के जो डेवलपर्स हैं उन्होंने यहाँ पे इस चीज़ को क्रिएट किया है। सॉफ्टवेयर की बात करें, हार्डवेयर की बात करें, हर चीज़ हमें यहाँ से देखने को मिल जाती है। यहाँ पे मल्टी चेन सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है ग्लोबल रिसोर्सेज के थ्रू, और यहाँ पे क्विकली आपको सारा कुछ देखने को मिलता है। स्पीड की बात करें, सिक्योरेंस की बात करें, सब कुछ देखने को मिलता है। This partnership will mark Pi In as the first Bitcoin ecosystem project to collab with Coral app. ठीक है, तो ये अगर पार्टनरशिप होता है तो यहाँ पे बहुत अच्छा खासा बेनिफिट मिलने वाला है और पाई इन कहीं ना कहीं फर्स्ट बिटकॉइन इकोसिस्टम प्रोजेक्ट के अंदर काउंट किया जाने। और उसके साथ यहाँ पे हाईलाइट की बात की जा रही है कोरल ऐप के बारे में, इंक्यूबेटेड बाय बाइनेंस लैब। ठीक है, ये इंक्यूबेटेड है किसके थ्रू, बाइनेंस लैब के थ्रू।
With collaboration across major chains like Bitcoin, ETH, Solana and Scroll, ठीक है। आपको ये टॉप की क्रिप्टो करेंसीज देखने को मिल जाती है जो इसके साथ मेजरली कोलैब कर रखी है। ओवर 150 इकोसिस्टम पार्टनर्स है, ठीक है, 150 से ऊपर इसके हमें इकोसिस्टम पार्टनर्स देखने को मिल जाते हैं। With the second round of investment and air drop schedule for Q four two thousand twenty four, ठीक है, मतलब एंडिंग में इनका एयर ड्रॉप वगैरह भी आपको देखने को मिलने वाला है। The world first A I powered flagship web three smartphone, ठीक है, फर्स्ट है ए आई जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, और हर अब भी जो लेटेस्ट स्मार्टफोन्स आ रहे हैं, ठीक है, टॉप के स्मार्टफोन्स की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो वो ए आई के थ्रू आ रहे हैं, ठीक है। पहले सैमसंग ने लाया था, अब धीरे धीरे करके सभी फ़ोनों में आपको देखने को मिल रहा है, बट धीरे धीरे करके आप देखोगे तो वेब थ्री भी आपको आता हुआ देखने को मिलेगा, बट अभी नहीं मिलने वाला, थोड़ा टाइम लगने वाला है। अभी जो वेब थ्री है वो इसी स्मार्टफोन के अंदर, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पाओगे, offering a seamless entry into the web three ecosystem. Highlights of Pi इनकी हम बात करें तो 60 मिलियन से ज़्यादा आप सभी को पता है इसके एक्टिव यूजर्स हैं, वेब थ्री के यूजर्स हैं। अभी जो एप्लीकेशन का कॉन्सेप्ट है, एप्लीकेशन के थ्रू ही आप माइन कर पा रहे हो pi network को, उसकी यहाँ पे बात की जा रही है। एडवांस वेब थ्री होने वाला है जो आप धीरे धीरे करके यूज़ कर रहे हो, और धीरे धीरे करके जो टॉप की क्रिप्टो करेंसीज है वो भी इसके अंदर इन्वॉल्व कर रही है अपने आप को। बाइनेंस ने भी स्टार्ट कर दिया और भी डिफरेंट क्रिप्टो करेंसीज इसके साथ जुड़ रही है, चाहे छोटे प्रोजेक्ट्स हैं चाहे बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, सब इसके साथ जुड़ रहे हैं वेब थ्री के रिगार्डिंग, क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर फ्यूचर होने वाला है। Pi in rapidly expanding across numerous countries, ठीक है, पाई इन अलग अलग टॉप की कंट्रीज के अंदर है। लिखा गया active meme communities on the bitcoin blockchain, ठीक है, सबसे ज़्यादा एक्टिव की हम बात करें मीम कम्युनिटी के अंदर तो हमें देखने को यहाँ पे मिल जाता है। Driven by DAO governance and community led initiative, Pi in ecosystem development and promotion efforts are thrive, ठीक है। pi network बेसिकली एक चीज़ पे काम नहीं कर रहा है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, आपके बहुत सारे प्रूफ वगैरह भी देख चुके हो, ठीक है। pi network हर चीज़ पे काम कर रहा है, पाई ब्रिजेस की बात करें या हम पेमेंट से रिलेटेड बात करें या और भी डिफरेंट टाइप ऑफ चीज़ों की बात करें, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स वगैरह हो गए, हर जगह पे आपको ये इन्वॉल्व होता हुआ देखने को मिलता है। और जब pi network on the floor आएगा उसके बाद आपको जो इसका क्रेज़ है वो नेक्स्ट लेवल देखने को मिलेगा, क्योंकि रिसेंटली आप सभी ने देखा था पाइको टीम ने ऑफिशियल आर्टिकल पब्लिक किया था जिसके अंदर बताया जा रहा था कि जितने भी बिजनेसेस हैं वो कनेक्ट कर सकते हैं पाई के साथ और उसके साथ जो भी क्रिप्टो सर्विसेज हैं वो भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो जब ये ऑन द फ्लोर आएगा उसके बाद आपको बहुत सारे टॉप के ब्रांड के साथ या छोटे मोटे ब्रांड के साथ आपको कनेक्टेड होता हुआ देखने को मिलेगा pi network. जो चीज़ें बताई जा रही है अगर ऐसे ही सक्सेसफुली सारी चीज़ें होती हैं तो आपको जो इसके कॉइन का वैल्यूएशन है बहुत ही रैपिडली इंक्रीज होता हुआ देखने को मिलने वाला है। गाइस अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ और यहाँ पे बात करने जा रहे हैं बेस माइनिंग रेट के बारे में कि अभी अक्टूबर के अंदर क्या चल रहा है। तो यहाँ पे आप सभी देख पाओगे point zero zero five five eight four के आसपास यहाँ पे दिखाया जा रहा है और यहाँ पे लिखा गया है कि अभी पिछले महीने से हमें डिक्रीज होता हुआ देखने को मिलता है जो कि one point nine three percent के आसपास है। सितंबर से हम इसको कंपेयर करें तो सितंबर के अंदर point zero zero five 0.6938 के आसपास था। और यहाँ पे प्रॉपर तरीके से आपको बेस माइनिंग रेट भी देखने को मिल जाता है कि हर महीने क्या क्या था। तो स्टार्टिंग में आप देखोगे तो हमें अच्छा खासा देखने को मिला था। जो स्टार्टिंग की हम यहाँ पे बात करें 2023 की, ठीक है, जैन की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं तो 0.01 के आसपास था। धीरे धीरे करके डिक्रीज होना स्टार्ट हुआ और अभी की हम यहाँ पे बात करें तो पिछले महीने से आप कंपेरिजन करके देख सकते हो, बट हम यहाँ पे देखें थोड़ा और पीछे जाते हैं, ठीक है, तो आप देखोगे पहले कम था बट यहाँ पे रिसेंटली अभी इंक्रीज किया गया था, अभी थोड़ा सा डिक्रीज में है, ठीक है, तो 1.93% के आसपास हमें देखने को मिल जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे माइग्रेशन के बारे में बताया जा रहा है जो कि वापस से रीस्टार्ट कर दिया गया है और आप जाके प्रॉपर तरीके से सारी डिटेल्स वगैरह को देख सकते हो। माइग्रेशन वगैरह आपको करना है तो आप यहाँ पे कर सकते हो। और pi network की सबसे बेस्ट चीज़ हमें देखने को मिलती है कि यहाँ पे हमें ट्रांसपेरेंसी देखने को मिलती है। जो भी चीज़ें चल रही होती है पाइको टीम सारा जो टेक्निकल डेटा होता है, जो ट्रांसपेरेंट डेटा होता है वो शेयर करता है, जितना विजिबल करने वाला डेटा होता है, जो कि अच्छी चीज़ होती है, चाहे केवाईसी के बारे में, नोट्स के बारे में या अदर चीज़ों को लेके। अब चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ और यहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं pi network किस तरीके से वेब थ्री के अंदर अपने आप को इन्वॉल्व कर रहा है और कितना ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक हो सकता है। The shift toward web 3.0 is redefined the internet. जैसा कि आप सभी को पता है कि टाइम टू टाइम हर चीज़ें चेंज हो रही है। स्टार्टिंग में 2010 से 11 के आसपास वेब 3.1 हुआ करता था, अभी हाल फिलहाल के अंदर वेब 2 यूज़ कर रहे हैं। आने वाले टाइम के अंदर हम सभी लोग वेब 3 यूज़ करने वाले हैं, जो कि स्टार्टिंग अभी से हो चुकी है क्रिप्टो करेंसी के द्वारा। और यहाँ पे आप सभी को पता है फाइनेंस भी बहुत ही ड्रास्टिकली चेंज हो रहा है। स्टार्टिंग के अंदर आपको पता है कि बार्टर सिस्टम चलता था, सामान के बदले हम सामान एक्सचेंज करा करते थे, फिर धीरे धीरे करके कॉइन्स आया, फिएट करेंसीज आई, उसके बाद डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और अभी यूपीआई यूज़ कर रहे हैं और धीरे धीरे करके लोग क्रिप्टो की तरफ भी शिफ्ट हो चुके हैं। Key feature of Pi network in web 3.0, क्या की फीचर होने वाले हैं? तो फर्स्ट है फुली डिसेंट्रलाइज एंड स्केलेबल आपको देखने को मिलेगा, फुल तरीके से डिसेंट्रलाइज होने वाला है क्योंकि क्रिप्टो तो है ही है। एनवायरमेंटली सस्टेनेबल ब्लॉकचेन होने वाला है, ठीक है, बहुत ही स्मूथ होने वाला है, ठीक है। Community driven economy and governance यहाँ पे होने वाला है। यहाँ पे मतलब हर तरीके से आपको बहुत सारे बेनिफिट मिलने वाले हैं, जो भी आप ट्रांजेक्शन करना चाहते हो, चाहे किसी भी फॉर्म के थ्रू, ठीक है, या किसी के इंटीग्रेशन के थ्रू आप सिंपली कर पाओगे। और यहाँ पे बहुत ही सिंपल होने वाला है और उसके साथ यहाँ पे जो आपको स्पीड देखने को मिलेगी, सिक्योरेंस देखने को मिलेगी, वो भी आपको अच्छी खासी देखने को मिलने वाली है। अब हम दोस्तों कुछ इंटरनेशनल अपडेट्स को कवर कर लेते हैं कि अभी हाल फिलहाल के अंदर क्या चल रहा है। तो यहाँ पे केवाईसी की बात की जा रही है जो कि नाइन्थ स्टेप है, माइग्रेट टू मैनेज करके यहाँ पे लिखा गया है। आप सभी को ये ऑरेंज में शो कर रहा होगा, बहुत सारे पाइनियर्स को, बहुत सारे पाइनियर्स को बहुत टाइम से शो कर रहा है, इसके आगे कोई भी प्रोसेस आपको देखने को नहीं मिल रहा है और बहुत सारे लोगों का भी रिसेंटली ये हुआ है। तो आप इस सिचुएशन में क्या कर सकते हो और कितना टाइम लगने वाला है जब आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे उन्होंने लिखा है if you are at this stage of mainnet checklist it means you have successfully pass your KYC. अगर आप इस सिचुएशन में हो तो कहीं ना कहीं आप बहुत ही नियर पहुंच चुके हो केवाईसी के, क्योंकि इसके बाद आपका प्रॉपर तरीके से कंप्लीट हो जाने वाला है। लिखा गया है congratulations you have Added to automatic migration. आप एडिट हो चुके हो ऑटोमेटिक माइग्रेशन के लिए। अगर आपका एक से लेके आठ तक का स्टेप जो है प्रॉपर तरीके से कंप्लीट होगा तो आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी और जो नाइन्थ स्टेप है आपका कंप्लीट होने वाला है दो हफ्तों के अंदर। Your transferable balance will be migrated into your wallet. जो भी आपका ट्रांसफरेबल बैलेंस है वो माइग्रेट हो जाएगा आपके वॉलेट के अंदर, ठीक है। आप ये मैनेट ब्लॉकचेन पे देख पाओगे। After the transfer to mainnet, जैसे ही आपका ट्रांसफर हो जाएगा there will be a fourteen day pending period, चौदह दिनों का पेंडिंग पीरियड है जो कि दो हफ्ते का टाइम होता है। The unlock portion will be free to use immediately after fourteen days. जो आपका अनलॉक पोर्शन है वो आप जैसे ही चौदह दिन कंप्लीट होगा उसके बाद इजीली यूज़ करने वाले हो। उसके बाद यहाँ पे जो लॉक पोर्शन है, ठीक है, वो आपको ट्रांसफ़र होगा जब आपका एक्सपायरी होगा, ठीक है। जिस टाइम तक का आपने लॉकअप ड्यूरेशन सेट कर रखा है, जैसे वो टाइम एक्सपायर होगा वो मैच्योरिटी कंप्लीट होगी, उसके बाद आप इस चीज़ को यूज़ कर पाओगे जो कि लॉक पोर्शन होने वाला है। और यहाँ पे लिखा गया है लास्ट के अंदर Pi core team is processing users before you and finalising your account preparation for migration, ठीक है। तो आपकी डिटेल्स वगैरह को चेक कर रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, अभी रिसेंटली अगर आपका ऐसा हुआ है तो चौदह दिन का आपको टाइम वेट करना है, उसके बाद आपका वेरीफाई हो जाएगा अगर आपने सही तरीके से फॉर्म को फिल किया होगा तो। अगर आपका ज़्यादा टाइम हो चुका है, इसका मतलब ये है कि आपने कोई ना कोई गलती करी है, चाहे डॉक्यूमेंट्स को लेके, फोटो अपलोड को लेके या कुछ ना कुछ गलती करी है, इसकी वजह से आपका ये कहीं ना कहीं पेंडिंग में शो कर रहा है या रुका पड़ा है, ठीक है। तो आपको ऐसा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये पाइको टीम आपको सामने से खुद बता देगा कि आपकी प्रॉब्लम क्या है, तो उस चीज़ को आप सही करोगे। जब आपके पास रिसबमिट का बटन आएगा, वापस से आप इसको फिल करोगे तो आप उस टाइम पर अच्छे से उस प्रॉब्लम को वापस ना करो, ऐसा सोचना। अगर आपने फ़ोटो की प्रॉब्लम आ रही है तो फ़ोटो एच डी में अपलोड करना है, ठीक है। और जो लोग अभी अप्लाई कर रहे हैं वो इतना सही तरीके से करो कि आपका एक बार में ही वेरीफाई हो जाए। अगर आप सही तरीके से फॉर्म को फिल कर रहे हो तो आपका एक बार में ही वेरीफाई हो रहा है। अगर आप सही तरीके से नहीं भर रहे तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हो रही है, जैसा कि आप ऐसा देख पा रहे हो। और ऐसा एक पाइनर के साथ नहीं हो रहा है, ऐसा बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट पाइनर के साथ देखने को मिलता है, जैसा कि अब मैं आपको स्क्रीन पे यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके भी दिखा पा रहा हूँ। अब चलते हैं अगले अपडेट की तरफ। अलग अलग कंट्रीज़ के अंदर हमें बार्टर सिस्टम और भी डिफरेंट टाइप ऑफ चीज़ें देखने को मिल जाती है, जो कि अभी pi network कर रहा है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पाओगे। आज की वीडियो के अंदर यही था, आई होप आपको समझ में आया होगा। अभी तक वीडियो पे बने हुए तो प्लीज़ गाइस एक लाइक कर देना। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।